जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यूजीसी नेट दिसंबर 2022 ऑनलाइन फॉर्म के बारे में, जिसे कि आप लोग इस वीडियो को देख करके स्टेप बाय स्टेप भर पाएंगे बिना किसी मिस्टेक के। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज अभी जो आप वीडियो में देख सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जॉब्स ज्ञान डॉट इन है, इसका डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे आपके सामने इस नोटिफिकेशन की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आपको जानने को मिलेगा कि इसमें आपकी एज लिमिट क्या है, क्या आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है, कब से लेकर के कब तक आप फॉर्म को भर पाएंगे, एंड जो एलिजिबिलिटी है वो क्या है। इसके अलावा कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए ये जो नोटिफिकेशन है दिसंबर 2022 का वो निकाला गया है। तो ये सभी जानकारी आप यहाँ पर चेक करते हुए आएंगे। और अब आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन लिंक किसके ऊपर क्लिक करना है। अब गाइज आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है, बेसिकली जहाँ से आपको अप्लाई करना है ये वो आपका अप्लाई लिंक है। अब आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए होंगे और आप यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इन सभी जानकारी को आप यहाँ पर चेक करेंगे। चेक करने के बाद आप यहाँ पर टिक करेंगे और फिर क्लिक here to proceed इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर अपनी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फिल करनी है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर आपका नाम एंटर करें। ये नाम आपका ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, एग्जैक्ट नेम जो कि ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट के अंदर है। फिर आप यहाँ पर आपका फादर नेम एंटर करेंगे, ये भी ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। एंड then आप यहाँ पर आपकी मदर्स का नेम एंटर करेंगे। फिर जो आपकी डीओबी है वो आप सेलेक्ट करेंगे, पहले डे, फिर यहाँ से आपका मंथ और उसके बाद में जो भी आपका ईयर है वो भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। एंड then यहाँ पर आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है। आइडेंटिटी टाइप में आप यहाँ पर कोई एक आईडी सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आईडी आप सेलेक्ट कर रहे हो उसी आईडी का नंबर आपको फिर यहाँ पर देना है। फिर आती है कॉन्टैक्ट डिटेल, जहाँ पर आपको परमिसेस नंबर या फिर नेम जो भी है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। सब लोकेलिटी वाला ऑप्शन ऑप्शनल है, भरना चाहे भर सकते हैं, नहीं तो आप खाली भी छोड़ सकते हैं। फिर जो आपकी लोकेलिटी है वो आप यहाँ पर उसके बारे में एंटर कर देंगे आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग। फिर आपकी जो कंट्री है वो इंडिया है, आप इसको सेलेक्ट करें। स्टेट आपकी कौन सी है, आपको आपको यहाँ से आपकी स्टेट सेलेक्ट करनी है। उस स्टेट के अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। एंड then आप यहाँ पर जो आपका पिन कोड है वो भी एंटर कर देंगे। फिर आप यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी एंटर करेंगे। ये ईमेल आईडी बिल्कुल सही होनी चाहिए क्योंकि इसके ऊपर अभी ओटीपी जाएगा जो कि आपको आगे चल करके वेरीफाई करना है। जो ईमेल आईडी आपने भरी है इसको दोबारा डाल करके वेरीफाई करें। अपना मोबाइल नंबर एंटर करें, मोबाइल नंबर को दोबारा डाल करके वेरीफाई कर दे। कोई अन्य नंबर देना चाहते तो अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर के अंदर दे सकते हैं, नहीं तो आप इस सेक्शन को खाली भी छोड़ सकते हैं, आपकी चॉइस पर है। फिर है परमानेंट एड्रेस, यानी कि जो आपका स्थायी पता है वो आपको यहाँ पर देना है। एंड अगर आपने जो एड्रेस अभी ऊपर भरा है वही एड्रेस आपका प्रेजेंट एड्रेस है, यानी कि परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे। अगर अलग है तो अनटिक रहने दें और अलग से अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो यहाँ पर फिल कर दे। फिर आपको यहाँ पर एक पासवर्ड चूज करना है। पासवर्ड आपका कैसा होना चाहिए वो आप यहाँ पर जान लीजिए। बेसिकली आपके पासवर्ड के अंदर इंग्लिश का कैपिटल वर्ड, कोई स्पेशल कैरेक्टर एंड कोई डिजिट रहने चाहिए। कुछ इस तरह का पासवर्ड आपको यहाँ पर बनाना है। उस पासवर्ड को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है एंड then आप यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे। सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ पर सेलेक्ट करें और उसका आंसर दे दे। ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको तब काम आएगा जब आप अपना पासवर्ड भूल जाएंगे और आप उसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे में आपको इसी सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर दे करके आपका पासवर्ड रिसेट करने का मौका मिलेगा। अब आप ये सिक्योरिटी पिन फिल करेंगे एंड जो भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इन सभी को चेक करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने गाइज आपका रिव्यू पेज आ चुका है, यानी कि आप यहाँ से इसको क्लोज करेंगे एंड जो भी जानकारी आपने अभी, अभी भरी है इन सभी को चेक करेंगे। चेक करने के बाद में आपको my name यानी कि आपने ये वेरीफाई कर लिया है, डीओबी इसके ऊपर टिक करेंगे, father name, mother name, email ID, mobile number, address, gender, इनका इनके ऊपर टिक करने का मतलब है कि आपने इन सभी को चेक कर लिया है और आपको ये लगता है कि इनमें कोई भी जानकारी गलत नहीं है। और श्योर होने के बाद आप I agree पर क्लिक करेंगे एंड आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से यस कर देंगे। यस करने के बाद में आपके नंबर पर जो कि अभी आपने यहाँ पर भरा है एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है और सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म इसके ऊपर क्लिक करना है। अब गाइज आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको पहले अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी है, तो आप वेरीफाई ईमेल आईडी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आप यहाँ पर ये सिक्योरिटी पिन फिल करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपकी इस ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है और वेरीफाई पर क्लिक करना है। फिर आप यहाँ पर click here to go home इस पर क्लिक करेंगे एंड then अब आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर पर्सनल डिटेल पर क्लिक करेंगे और अब आप, आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है और कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर भरनी है। जैसे कि यहाँ पर जो आपकी नेशनलिटी है वो आप इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर कास्ट कैटेगरी आपकी कौन सी है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी है वो आप यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आते हैं कि क्या आप विकलांग है और आपकी विकलांगता 40% या उससे ज़्यादा है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। क्या आप डायबिटिक हो, अगर हाँ तो आपको यहाँ पर यस करना है, नहीं तो आप नो कर दीजिए। फिर आपसे पूछा कि annual income of the parent guardian, यानी कि आपके पेरेंट या जो जो आपके अभिभावक हैं उनकी एनुअल इनकम कितनी है, एक से दो लाख, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। फिर है do you belong to minority community, क्या आप माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं, अगर हाँ तो यस, और ये आप ही को पता होगा कि आपकी कास्ट माइनॉरिटी में आती है या फिर नहीं आती है। जैसे कि मैंने यस किया, फिर यस करने पर आपके सामने आया है कि कौन सी माइनॉरिटी है आपकी, वो आपको सिलेक्ट करनी है। फिर आपसे पूछा कि subject name in post graduate exam, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम में आपका कौन सा सब्जेक्ट है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे इस प्रकार से। फिर यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन फिल करना है and then save and next पर क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पर आता है आधार डिटेल का सेक्शन, तो आपसे पूछा है do you have Aadhaar number, क्या आपके पास आधार नंबर है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर यस करता हूँ और फिर सबमिट करता हूँ।
सबमिट करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि पहला है कि उम्मीदवार से अनुरोध है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से किसी एक का चयन करें और आगे बढ़े। तो पहला है कि मैं स्वेच्छा से अपना आधार नंबर साझा करने के लिए सहमत हूँ और मुझे पता है कि इसका उपयोग UIDAI के आधार रिकॉर्ड में उपलब्ध मेरे व्यक्तिगत पहचान विवरण का मिलान करके यूजीसी नेट दिसंबर 2022 साइकिल के लिए मेरी पहचान स्थापित करने का करने के लिए किया जाएगा। तो अगर आप ये करना चाहते हैं, यानी कि अगर आपकी आधार की इन्फॉर्मेशन और जो इन्फॉर्मेशन आपने अभी इस फॉर्म के अंदर भरी है वो सेम है, बिल्कुल कोई भी नाम या स्पेलिंग अलग नहीं है, तो आप पहले वाले के ऊपर टिक कर सकते हैं। या फिर सेकंड ऑप्शन है कि आधार कार्ड पर मेरी जानकारी वह नहीं है जो आवेदन पत्र में दर्ज की गई है। अगर आप ऐसे कैंडिडेट है जिसका जो आधार कार्ड के अंदर नाम और डिटेल अलग है और जो भी आप इन्फॉर्मेशन भर रही है इस फॉर्म को भरने में वो अलग है, तो आप ये सेकेंड वाला टिक कर सकते हैं। या फिर तीसरा कि मैं आधार नंबर साझा करने को तैयार नहीं हूँ, तो कोई सा भी विकल्प आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तीनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि मैं यहाँ पर तीसरा सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग फर्स्ट सेकंड थर्ड कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर टिक करेंगे और ये जो सिक्योरिटी पिन आपके सामने है जो कि सभी स्टेप पर आपके सामने आएगा अलग अलग, तो वो आप यहाँ पर फिल करें एंड then आप सबमिट एंड नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके कर दे। ओके करने के बाद आता है अप्लाई फॉर, तो अप्लाई फॉर के ऊपर क्लिक करने के बाद आप सिलेक्ट करें कि आपको असिस्टेंट प्रोफेसर पर अप्लाई करना है या फिर जेआरएफ असिस्टेंट प्रोफेसर, दोनों पर। तो जिस पर भी आपको अप्लाई करना है वही आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर जैसे कि आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो आप ये भी सेलेक्ट कर सकते हैं जिस पर बेसिकली बेसिकली आपको अप्लाई करना है। फिर आता है subject opted for NET. NET के लिए आपने कौन सा सब्जेक्ट ऑप्टेड किया है, तो मैंने यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लिया था म्यूजिक के बाद में बाद में फिर आता है question paper medium. Question paper का मीडियम आप इंग्लिश रखना चाहते हैं या फिर हिंदी, वो आपको सेलेक्ट करना है। फर्स्ट चॉइस, आप पहली स्टेट किसे देना चाहते हैं चॉइस के रूप में, तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया। एंड उस स्टेट के अंदर कौन सी सिटी को प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। मैं आपको ये बता दूं कि आप स्टेट में सभी में एक ही स्टेट को प्रेफरेंस दे सकते हैं, बट उसके अंदर जो सिटी है वो आपकी अलग अलग होनी चाहिए। तो इस प्रकार से आपको इनको देना है। थर्ड में मैं यहाँ पर उत्तराखंड सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर जो उसकी सिटी है वो आपको यहाँ पर इस तरह से प्रेफरेंस देनी है। फोर्थ स्टेट आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे सेम तरीके से और फिर जो उसकी प्रेफरेंसेस है एग्जाम के लिए वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब आपसे पूछा है फादर गार्जियन ऑक्यूपेशन, यानी कि आपके फादर या फिर गार्जियन क्या करते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। उनकी क्वालिफिकेशन कितनी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और जो आपकी मदर है उनका ऑक्यूपेशन क्या है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद में उनकी क्वालिफिकेशन कितनी है वो भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद ये सिक्योरिटी पिन फिल करें एंड सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें। अब आपके सामने यहाँ पर एजुकेशन डिटेल का सेक्शन आ चुका है। तो सबसे पहले पास स्टेटस, तो आपको पूछा है पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन डिटेल आपने कर ली है या फिर कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो अपियरिंग और कर चुके हैं तो पास। इसके बाद में ईयर ऑफ पासिंग, किस साल के अंदर आपने पास किया है वो आप यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद में whether in the final year, अगर आप फाइनल ईयर में uh, है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैंने पास स्टेटस सेलेक्ट किया है तो आप यहाँ पर not applicable select कर लेंगे कि ये आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। कोर्स स्ट्रीम नेम, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कोर्स और स्ट्रीम दिए गए जिसमें भी आपने की है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। आपको काफ़ी सारी क्वालिफिकेशन इसमें देखने को मिल पा रही है।
ये सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने आता है क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन फ्रॉम, कहाँ से आपने की है, इंडिया या फिर आउटसाइड इंडिया, वो आपको सेलेक्ट करना है। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट, किस स्टेट से आपने क्वालिफिकेशन किया है वो स्टेट आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम, किस यूनिवर्सिटी से या फिर किस बोर्ड से किया है, और बेसिकली यूनिवर्सिटी एप्लीकेबल होगी इसके ऊपर, तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। रिजल्ट मोड क्या था, परसेंटेज या फिर सीजीपीए, वो आपको सेलेक्ट करना है। एंड then जैसे कि मैंने परसेंटेज सेलेक्ट किया तो आपको यहाँ पर आपके टोटल नंबर एंटर करने हैं। ये नंबर मैं आपको एग्जाम्पल के लिए फिल करके टोटल नंबर दे रहा हूँ, आपको आपके रियल टोटल नंबर यहाँ पर देने हैं एंड जो उसमें नंबर आपको प्राप्त हुए थे वो आपको यहाँ पर एंटर करने हैं। परसेंटेज आपकी आ जाएगी और फिर आप ये सिक्योरिटी पिन यहाँ पर फिल करेंगे and then save and next के ऊपर क्लिक करके यहाँ से यस कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पर आती है आपके सामने एम फिल डिटेल। तो आपसे पूछा कि क्या आपने एडमिटेड इन एम फिल, अगर हाँ तो यस करें, नहीं तो आपको नो करना है। जैसे कि अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर name of university, year of admission या फिर पास और फिर सब्जेक्ट, ये आपको यहाँ पर देना होगा। अगर आपने नहीं लिया तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। फिर इसी प्रकार से PhD detail, whether admitted in PhD, अगर हाँ तो यस करें और यस करने पर आपको यहाँ पर सेम तरीके से ईयर ऑफ एडमिशन या फिर पास वो आपको सेलेक्ट करना है, नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, और फिर आपसे पूछा कि other master level examination had been completed by nineteen September उन्नीस सौ इक्यानवे respective irrespective of date of declaration of result. अगर आप ऐसे हो तो आप यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे और सब्जेक्ट का नाम दे देंगे। इसके बाद रिसर्च एक्स सर्विसमैन डिटेल, अगर है कोई स्पेशलाइजेशन तो आप यहाँ पर लिखेंगे whether you possess research experience in the subject of PG degree, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यस करते हो तो फिर आपको रिसर्च एक्सपीरियंस इन ईयर बताना है कि कितने ईयर का है और क्या आप एक्स सर्विसमैन हो ये भी आपको बताना है यस नो में। एंड ये सिक्योरिटी पिन फिल करके आप इन सभी जानकारी को चेक करते हुए सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब गाइज आपके सामने डॉक्यूमेंट अपलोड का सेक्शन आ चुका है, जहां पर फोटो साइन आपको अपलोड करना है। आपके फोटो का साइज 10 से 200 केबी और जो सिग्नेचर है इसका साइज 4 से 30 केबी के बीच में रहना चाहिए और जो फॉर्मेट है वो आपका जेपीजी का होना चाहिए। तो आप चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, जहां पर भी आपका फोटो है वो आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं आपको एक रैंडम इमेज अपलोड करके दिखाता हूँ। इस इमेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से ओपन करता हूँ और फिर इस तरह से आपका फोटो आएगा। आप यहाँ पर इसको अपलोड ओरिजिनल सेलेक्ट करें एंड then आप अपलोड पर क्लिक करें। इसके बाद में जो आपका फोटो है वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, जो कि आप यहाँ पर व्यू के ऊपर क्लिक करके इसको व्यू भी कर सकते हैं। अभी गाइज यहाँ पर ये जो मैं फोटो अपलोड कर रहा हूँ, इसको अपलोड करने में वेबसाइट में टेक्निकल एरर आ रहा है, क्योंकि आ, मैं अभी जैसे ही Apply Link एक्टिवेट हुआ तुरंत वीडियो को बना रहा हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं नौ बजकर के तिरपन मिनट हुई है रात के, उनतीस उनतीस दिसंबर 2022 ये आपका डेट है एंड जस्ट अभी Apply Link एक्टिवेट होता हुआ है और मैं अभी तुरंत आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, जिस वजह से मुझे लग रहा है कि ये टेक्निकल एरर है, क्योंकि मैंने जो इमेज के चीज़ें बताई गई है वो सभी फॉलो की है और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड हो गया बट फोटो अपलोड नहीं हो रहा है। बट बट आपके सामने मुझे नहीं लगता कि ये प्रॉब्लम आएगी, कुछ टाइम में ये सही हो जाएगी। और आप यहाँ पर जैसे ही फोटो साइन अपलोड कर देंगे तो सिक्योरिटी पिन आपको फिल करना है एंड then आपके सामने फाइनल सबमिट का पेज आ जाएगा, जहां पर आपने जितनी भी जानकारी भरी है एक बार फिर से आप उन सबको चेक करेंगे एंड then आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस के लिए बढ़ेंगे, जहां पर आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जिस माध्यम से चाहे उससे जमा कर सकते हैं। एंड जैसे ही आपकी फ़ीस जमा हो जाएगी आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे। मैं माफ़ी चाहता हूं कि मैं आपको आगे का प्रोसेस नहीं दिखा पाया, बट आप इस तरह से अपना फॉर्म भर पाएंगे। अगर कोई सवाल कोई डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। तो गाइज ये थी आपकी NTA UGC NET दिसंबर 2022 साइकिल ऑनलाइन फॉर्म 2022-2023 के बारे में। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो thanks for watching. जय हिंद।